नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है 21 सितंबर और आपके लिए एक नई वीडियो। फ्रेंड्स, आज बाजार में भारी गिरावट रही, जिसके मुख्य तीन कारण बताए गए हैं, जिसमें से पहला कारण है कि दुनिया के जितने भी बड़े नामी बैंक हैं, वो चाहे जेपी मॉर्गन हो, चाहे एचएसबीसी हो या और अन्य बैंक हैं, उनमें से कुछ ने मनी लॉन्ड्रिंग का काम किया है और ऐसा पता चलने से बैंकिंग सेक्टर की पूरी दुनिया में ही नहीं भारत में भी जोरदार पिटाई हुई है और आगे भी हो सकती है। दूसरा मुख्य खबर रहा है कि यूरोपियन देश कोरोना के बढ़ते केसेस को देखते हुए फिर से लॉकडाउन लगाने पर विचार कर रहे हैं। और तीसरी फ्रेंड जो न्यूज़ थी वह ये थी कि भारत चीन सीमा विवाद का और अधिक गहराना। फ्रेंड्स, ये तीनों ही न्यूज ऐसे नहीं हैं जिससे दुनिया आज से पहले बिल्कुल बेखबर थी और आज एकदम से इन खबरों का पता चला है, जिसके चलते इतने अधिक असर हुए हैं कि बाजार में भयंकर गिरावट आ गई है। फ्रेंड्स, ये तीनों न्यूज अपनी जगह सही हैं और पहले से ही लोगों को पता है, लेकिन भारतीय बाजार के गिरने की असली वजह वही है जिसके ऊपर मैंने पहले ही वीडियो बनाकर आपको बताया था कि भारतीय इकोनॉमी और बाजार की तेजी में कोई मेल ही नहीं है। भारतीय इकोनॉमी नीचे की ओर जा रही है और भारतीय शेयर बाजार बिल्कुल ऊपर की तरफ जा रहे हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था की पिछले तिमाही जीडीपी को अगर आपने देखा होगा तो उसमें लगभग 23.9% तक की गिरावट थी और भारतीय बाजार को आपने देखा कि बहुत सारी कंपनियां अपने बावन वीक की हाई और अपनी ऑल टाइम हाई लगा रही थी। तो फ्रेंड्स, बाजार को अपना उल्लू सीधा करने के लिए ऑपरेटर्स, मीडिया और बड़े लाभार्थी बिजनेस घराने, बड़ी-बड़ी कंपनियों ने इसे ऊपर तक खींचे हुए थे और अब जब धीरे-धीरे उनकी क्यूआईपी, आईपीओ और बड़ी-बड़ी डील्स का काम ऊंची कीमतों पर लगभग पूरा हो गया है तो बाजार को अपने हालत पर छोड़ने की आज मात्र एक झलक भर है। अगर अपने वास्तविक स्थिति में कल तक बाजार को अगर छोड़ दिया जाए तो निश्चित रूप से आप देखेंगे कि निफ्टी 50 इंडेक्स एक ही दिन में दस हजार के अंकों से नीचे चली जाए। तो फ्रेंड्स, ये तो रही सारी निगेटिव न्यूज और बाजार की वास्तविकताएं, किंतु इसी में से उत्तम वैल्यू स्टील के निवेशकों के लिए एक जोरदार न्यूज आई है जिसे मैंने सोचा कि आप सबसे शेयर करूं। फ्रेंड्स, बिजनेस लाइन में छपी खबरों की माने तो Carval to seal Uttam Galva deal next month.
Acquisition of distressed unit to be completed within 30 days IBC deadline. The consortium led by US-based fund Carval investor is expected to complete the acquisition of Uttam Value Steel and Uttam Galva Metallics for about 2600 crore under the insolvency driven process in October despite economic uncertainty unleashed by COVID pandemic. Early this month, the National Company Law Appellate Tribunal cleared the last hurdle for execution of the deal by dismissing the appeal of operational creditors against the bid. तो फ्रेंड्स, इस पूरे न्यूज को मैंने देखा है और इस पूरे न्यूज के अगर लब्बो लुआब को और इसके सारांश को मैं आपके साथ शेयर करूं तो इसमें यह दिया है कि अभी जो सारे सवाल थे उत्तम वैल्यू स्टील के एक्विजिशन के, तो उसमें सारे प्रश्नों पर और सारे सवालों पर विराम लगाते हुए US based fund house Carval ने यह घोषणा किया है कि वह अब मात्र एक महीने के अंदर उत्तम वैल्यू के साथ हुई डील को अमली जामा पहनाने का काम करेगा। कोविड 19 पेंडेमिक की वजह से इस्पात की मांग में आई भारी गिरावट के कारण कारवाल ने एनसीएलटी को आवेदन किया था कि वह यूवीएसएल से कम कीमतों के लिए दोबारा नेगोशिएशन करना चाहता है, जिसकी उसे परमिशन दी जाए, जिसे एनसीएलटी ने अभी तक इस आशय का कोई परमिशन नहीं दिया था। किंतु इस बीच आईबीसी, जिसे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड भी कहा जाता है, उसके 30 डेज के पेमेंट टाइमलाइन का ऑनर करते हुए कारवाल ने पूर्व नेगोशिएटेड अमाउंट का भुगतान करने का फैसला लिया है, जो लगभग 2600 करोड़ के आसपास है। यूवीएसएल से एनसीएलटी में पांच क्रेडिटर्स की समूह के द्वारा इस डील के खिलाफ दी गई याचिका भी एनसीएलटी की तरफ से खारिज कर दी गई है। इस प्रकार सभी प्रकार की एनसीएलटी में चल रही डील विरोधी कार्रवाइयों का अब अंत हो चुका है। साथ ही आईबीसी के 30 डेज के पेमेंट लाइन भी इस डील को सिरे चढ़ाने में मदद कर पा रही है, जिससे यूवीएसएल के निवेशकों का बड़ा फायदा होने की उम्मीद की जा रही है। जब तक इसके अधिग्रहण की पूरी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती, तब तक इसके शेयर्स के डाइल्यूशन या इवैल्यूएशन के ऊपर कुछ भी कमेंट्री करना बेमानी होगा, क्योंकि पीछे हम लोगों ने देखा था कि आलोक इंडस्ट्रीज के 10 शेयर जिन निवेशकों के पास थे उन्हें एक नई शेयर अलॉट की गई थी। ठीक इस प्रकार की पैटर्न लगभग रुचि सोया में भी देखी गई थी और उसके शेयर के भी डाइल्यूशन लगभग इसी प्रकार से किए गए थे कि अधिक शेयरों के बदले में एक शेयर दिए गए थे। अब यह देखना शेष है कि यूवीएसएल के शेयर धारकों के शेयर्स को नए मैनेजमेंट, एनसीएलटी और सेबी के द्वारा किस प्रकार एडजस्ट किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर आज इसके कारोबार की स्थिति को देखें तो आप यहाँ देखेंगे कि तीन करोड़ तेरह लाख आठ हजार इक्यावन शेयर की टोटल ट्रेडिंग हुई, जिसमें से एक करोड़ अंठानवे लाख बहत्तर हजार तीन सौ चौवालीस शेयर की डिलीवरी भी हुई। फ्रेंड्स, अगर परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की बात करें तो तिरसठ परसेंट से अधिक, मतलब एक स्ट्रांग डिलीवरी चल रही है। और फ्रेंड्स, इसके ऑर्डर बुक को और थोड़ा सा डिटेल में देखें तो आप देखेंगे कि प्राइस में मजबूती है, इसके बावजूद भी बाइंग क्वांटिटी नहीं है और सेलिंग क्वांटिटी लगी हुई है। इसका मतलब यह है कि जो भी निवेशक हैं पुराने, वो अपना मुनाफा बुक कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने काफ़ी निचली स्तरों पर इसमें निवेश किया हुआ है, और जो नए निवेशक हैं उनको इन खबरों का पता लग चुका है, इसलिए इसमें नया निवेश कर रहे हैं और बहुत स्ट्रांग डिलीवरी उठा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इन सारे इंफॉर्मेशन के आधार पर आप अपनी एक रिसर्च करेंगे, आप अपना एक स्टडी करेंगे और उस रिसर्च और उस स्टडी के आधार पर उत्तम गलवा स्टील के अंतर्गत निवेश संबंधी कोई फाइनल निर्णय करेंगे। फ्रेंड्स, एक अंतिम में आपके साथ यह रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक demate account नहीं खोला हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और वहां पे जो demate account की लिंक दी गई है वह फ्री में खुलता है, उसे क्लिक करें, थोड़ी सी फॉर्मेलिटी करेंगे तो आपका demate account खुल जाएगा और आप नए सिरे से ट्रेड कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, uttam value steel के ऊपर अगर आपको कोई व्यक्तिगत सलाह चाहिए, कोई सुझाव चाहिए तो आप अलग से G capital news at the rate Gmail dot com पर मेल कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं और हमारी टीम के मेंबर बन सकते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको मेरी अच्छी लगी तो कमेंट्स करेंगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन बटन प्रेस करना नहीं भूलेंगे ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।